Dear students, myself Dr. Sheeba Khalid. Today we will learn about social learning theory. What do we need to know about social learning theory? हमें क्या-क्या जानने की ज़रूरत है social learning theory के बारे में। सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है वो है what is social learning theory? Social learning theory क्या है? दूसरा जो क्वेश्चन होगा वो है who develop this theory, किसने इस थ्योरी को डेवलप किया। तीसरा जो क्वेश्चन हम लोग आज डिस्कस करेंगे वो है are there any other theory like the social learning theory. उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे what are the elements of social learning theory. Next जो हमारा क्वेश्चन होगा how can we use social learning theory in our daily life and are there any criticism of social learning theory. आज इन सारे क्वेश्चंस को हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि मेरी वीडियोस जो हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे लगातार आ रही हैं, उनको देखने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करना ना भूलें। बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि नई अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। अब हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं। हमारा आज का टॉपिक है what what is social learning theory, यानी social learning theory क्या है। हम जैसे ही as a human being earth पर आते हैं, यानी हमारा जन्म होता है, हमारा जो लर्निंग प्रोसेस होता है वो वहीं से स्टार्ट हो जाता है। कैसे? तो सोशल लर्निंग जो थ्योरी है is the idea that behaviours can be learn through observation, modelling और इमिटेशन। यानी जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसका जो लर्निंग जो प्रोसेस होता है वो उसी टाइम से स्टार्ट हो जाता है। वो सीखना शुरू कर देता है कैसे हमें खाना मांगना है, किस तरीके से मैं रोऊंगा तो मुझे दूध मिल जाएगा, या माँ को कैसे बुलाना है, या नैपी चेंज करना है तो उस टाइम रो के वो बुलाता है, या अलग-अलग डिफरेंट बिहेवियर वो लोगों को ऑब्ज़र्व करता है, जैसे हंसने का बिहेवियर है, किस तरह से हाथ चलाना है, कैसे खाना है। जैसे जैसे वो अपनी एज को क्रॉस करता रहता है नई नई चीज़ें सीखता रहता है, बाद में अपने ट्रेडिशंस को, अपने कल्चर को सीखता है और एक सोशलाइज मेंबर होके फिर सोसाइटी के कांटेक्ट में आता है। वहाँ पे भी ये जो लर्निंग प्रोसेस है वो चलता रहता है थ्रू ऑब्जर्वेशन। तो हमारा जो सोशल लर्निंग जो है वो theory is the idea that behaviours can be learn through observation, modelling और इमिटेशन। यानी हम दूसरों को देखकर उनके नज़रिए को, अपने नज़रिए से उनको देखते हैं, चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं और सीखते हैं।
Who developed this theory? Social learning theory was developed by Albert Bandura. Albert Bandura, he developed the um, theory uh, following is a series of now famous studies known as a Bobo doll experiment. उन्होंने एक फेमस एक्सपेरिमेंट किया था Bobo doll experiment, जिसमें उन्होंने दो ग्रुप में बच्चों को बांट दिया था। एक ग्रुप के बच्चे को कुछ ऐसी डॉल देने से पहले उनको कुछ ऐसी पिक्चर्स दिखाई गई थी जिसमें कि दूसरे बच्चे बच्चे जो थे वो डॉल के साथ वायलेंट हो रहे थे। तो जब दो ग्रुप में बच्चों को बांटा गया, यानी उसमें एक ग्रुप था वो रिवार्डेड था, रिवार्ड के लिए था, दूसरा था पनिशमेंट। तो उन्होंने देखा कि जो दूसरा ग्रुप है जिसको उन्होंने वायलेंट पहले दिखा रखा था, उन्होंने उस चीज़ को ऑब्जर्व कर लिया था। तो जैसे ही वो बोबो डॉल, बोबो डॉल वो जो हिलने वाली डॉल, आप इधर से इधर कर दो, इधर से इधर, वो हिलती रहती है, तो वो इस टाइप की लाइक this, तो वो जो बोबो डॉल थी वो जैसे ही उनको दी गई तो उन्होंने क्या किया, उसको उसके साथ वायलेंट होने लग गए, यानी उसके साथ एग्रेशन अपना दिखाने लग गए। उस बिहेवियर को उन्होंने वहाँ से सीखा। और दूसरा जो ग्रुप था उसने उसके साथ खेलना शुरू किया, उसको बिठाना, सहलाना, जो उसके साथ बहुत सॉफ्ट बिहेवियर था। तो उससे उन्होंने दो बातें नोटिस की। एक जो नंबर वन बात थी ये कि हमारा जो लर्निंग प्रोसेस है वो हम ऑब्जर्वेशन के थ्रू करते हैं, यानी दूसरों के बिहेवियर को देख के हम सीखते हैं। एक तो ये बात हमारी समझ में आई और उनके समझ में आई, और दूसरी बात ये समझ में आई और दूसरी बात उन्होंने ये निकाली कि जो लोग हैं उनका जो अपना माइंडसेट है, जो कि उनके अंदर इनहेरिटेड है, किस नेचर के हैं, उनका बिहेवियर कैसा है या नेचर कैसा है, उसको जानने के लिए भी उन्होंने ये प्रयास किया। तो भी उनको ये पता लगा कि जो बच्चा जो उसका नेचर वायलेंट है वो उसके साथ बहुत वायलेंट है, उसका बिहेवियर जो था उस डॉल के साथ वायलेंट था, एग्रेसिव था। लेकिन जो काम था, जिसके अंदर एक सुकून था, पीस से खेलना था, तो वो पीसफुली उस डॉल के साथ वो ग्रुप खेल रहा था। तो मैंने कहा कि ये रिवार्ड में भी था और ये पनिशमेंट, यानी उसको पनिश करना था, जो एग्रेशन था जिनके अंदर उसने पनिश किया, और जिसको रिवार्ड था, जो एक रिवार्डेड वो था, जिनको उसके साथ अच्छा बिहेवियर रखना था, वो एक बिहेवियर करके उन्होंने दिखाया। और इस चीज़ को उस टाइम नोटिस किया गया और उन्होंने इस चीज़ को नाम दिया सोशल लर्निंग बिहेवियर का, जो कि हम ऑब्जर्वेशन के थ्रू, एक मॉडलिंग और इमिटेशन के थ्रू सीखते हैं। सो क्वेश्चन आता है, are there any other theories link to social learning theory?
Bandura built on the theories put forward by behavioural theorists. जो बिहेवियरल थ्योरिस्ट हैं हमारे Ivan Pavlov and B F Skinner of classical operant conditioning, जिन्होंने डिफरेंट बिहेवियर जो थ्योरी थी, ये जो थ्योरी उठाई bandura ने वहीं से ली। So what are the elements of social learning theory? Bandura identified four factors of element required for observational learning to be successful. उन्होंने चार एलिमेंट्स उठाए जिनको कि हम इस लर्निंग प्रोसेस को सक्सेसफुल बना सकते हैं, वो अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे उसके बारे में। अच्छा, now how can we use social learning theory in our daily life? हम अपनी डेली लाइफ में कैसे इन सोशल लर्निंग प्रोसेस को देखते हैं या यूज़ करते हैं, तो वो देखने के लिए जैसे कि हम एक for example educators have found social learning theory to be very powerful tool for teaching. उन्होंने इस थ्योरी को बहुत पावरफुल टूल माना टीचिंग के लिए, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए, उन्हें सिखाने के लिए, ताकि वो ऑब्जर्वेशन के थ्रू बच्चे कैसे सीखते हैं, या फिर स्टूडेंट्स को उनके बिहेवियर को मैनेज करने के लिए, उनका काउंसलिंग करने के लिए इस थ्योरी को यूज़ किया गया। जैसा कि हम देखते हैं कि प्ले ग्रुप में बच्चों को डाल दिया जाता है, उनको अलग-अलग से गेम्स दिए जाते हैं, उनको खेलने के लिए अलग गेम दिए जाते हैं। वो टीचर जो उनके सामने जो जैसा परफॉर्म करती है वो उस चीज़ को देख करके उसी तरीके से परफॉर्म करने लगते हैं। जैसे डांसिंग उन्हें सिखाई जाती है, राइम्स सिखाई जाती है, उसमें जो एक्शंस सिखाए जाते हैं उन एक्शंस को वो वैसे ही फॉलो करते हैं जैसा कि उनकी टीचर उन्हें सिखाती है। तो ये है हमारा social learning theory. So are there any criticism of social learning theory? जब भी कोई थ्योरी आती है तो डेफिनेटली वहाँ पे कुछ ना कुछ गैप्स हो जाते हैं जिनको कि क्रिटिसाइज़ किया जाता है, जिनके बारे में बताया जाता है कि ये चीज़ें वहाँ पे छूट गई, ये एक मेजर रिसर्च गैप था जो कि इस थ्योरी के अंदर मिसिंग था। तो नाउ bandura जो था, he believe that all behaviours are learn through social imitation as oppose to genetics. यानी जो सोशली हम जिन चीज़ों को देखते हैं, जिन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, क्योंकि हम एज ए ह्यूमन बीइंग हम सोसाइटी के अंदर रहते हैं, एक सोसाइटी का हिस्सा है, सोशल वेलबींग है, तो हमें जो है चीज़ों को सोसाइटी के अंदर रह कर के हम चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, उन चीज़ों को सीखते हैं। फर्स्ट जो हमारा जो इंस्टीट्यूट होता है या हमारा स्कूल होता है जहाँ से हम चीज़ें ऑब्ज़र्व करना या सीखना स्टार्ट करते हैं, वो होता है हमारी फैमिली, जहाँ पे हमारा जन्म होता है। वहाँ पे हमारी जो पहली टीचर होती है हमारी माँ होती है, क्योंकि हम उसकी ही गोद में पनपते हैं, पहले वहीं आते हैं, उसके ही एक्शंस को सीखते हैं। अपने हमारे सिबलिंग्स होते हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, सिबलिंग्स हैं, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ये जो लोग हमारे इर्द गिर्द हम रहते हैं हमारे साथ, उनके बिहेवियर से ही हम बहुत सारी चीज़ें सीखना शुरू करते हैं। हमारे ट्रेडिशंस, हमारे कल्चर, ये सारी चीज़ें, उनकी लैंग्वेज, ये सब चीज़ें हमारे अंदर वहीं से शुरू हो जाती हैं।
तो ये, ये प्रोसेस हमारा लर्निंग प्रोसेस जो है हमारी फैमिली से ही स्टार्ट हो जाता है। So as a part of these experiment, Bandura ने क्या किया कि कुछ बच्चों को individually expose to an adult model and who was physically and verbally aggressive with the Bobo doll. जैसा कि मैंने बताया कि उन्होंने बोबो डॉल दिया, उनको वो एक मॉडल दिखाया कि वो उसके साथ एग्रेसिव थे। तो जब बच्चों को वहाँ रखा गया तो उन्होंने भी वही सेम बिहेवियर उसके साथ किया, यानी वो उसको ऑब्ज़र्व किया उनके बिहेवियर को उस मॉडल के, और उस मॉडल के बिहेवियर को ऑब्जर्व करके उन्होंने भी वैसा ही बिहेवियर बोबो डॉल के साथ किया। So when these children were left to play with Bobo doll independently, they use, uh, many of them im-, imitated and reproduced the behavior like the model. Other theories, uh, Bandura social learning theory is often linked to behavior learning theory, जैसा कि मैंने ऊपर बताया आप लोगों को, which focus on idea that all human behaviors are acquired through conditioning and interaction with external environment. यानी जब हम external environment के संपर्क में आते हैं, contact में आते हैं, तब हम, अ, learning होती है, हम उस behavior को observe करते हैं और सीखते हैं। Uh, what are the four, uh, main elements of the social learning theory? जो चार एलिमेंट्स जो है bandura ने हमें बताया वो था अटेंशन, यानी लेसन को जब भी हमें कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करना होता है, यानी lesson must engage a student sufficiently to hold their attention, यानी जो हाँ, सीखेगा, जो इंडिविजुअल हुआ, चाहे वो स्टूडेंट हुआ, चाहे वो कोई भी, अ, चाइल्ड हुआ या चिल्ड्रन हुए, तो उनको अगर कुछ चीज़ लर्न करनी है तो अटेंशन मस्ट है। जब भी हम किसी चीज़ के ऊपर अटेंशन देते हैं तभी उन चीज़ों को हम ऑब्जर्व कर पाते हैं। उसके बाद है रिटेंशन, यानी जो बच्चे हैं वो must be able to remember whatever they observe, यानी जो चीज़ें हमने ऑब्जर्व की हमको वो चीज़ें याद होनी चाहिए, हमारे दिमाग के अंदर होनी चाहिए। Then reproduction, यानी जो चिल्ड्रन हुए या जो, अ, ह्यूमन बीइंग हुए वो, अ, टाइम देना चाहिए उसको प्रैक्टिस करने के लिए ऑब्जर्व बिहेवियर को, क्योंकि जब भी कोई भी चीज़ को हम ऑब्जर्व करते हैं, ऑब्जर्व किया, हमारे दिमाग में रह भी गया, हमें याद रहा कुछ दिन, लेकिन अगर हम उसको प्रैक्टिस में नहीं लाएंगे तो वो हम डेफिनेटली भूल जाएंगे। हमने क्लासरूम के हिसाब से, क्योंकि ये क्लासरूम है और क्लासरूम में हम एग्जाम्पल भी क्लास का ही देंगे, तो यहाँ अगर मान लीजिए मैं आप लोगों को कोई लेसन पढ़ा रही हूँ, आज आपने उसको पढ़ा, आपको समझ में भी आया, पूरा फुली अटेंशन भी था, उसके बाद आपने चीज़ों को ऑब्जर्व भी कर दिया कि मैम ये बोली, ये बोली, ये, ये पॉइंट्स है एग्जैक्टली। उसके बाद घर जाने के बाद अगर इस पर रिवीजन नहीं होता है, हम प्रैक्टिस में इन चीज़ों को नहीं लाते हैं, तो डेफिनेटली ये चीज़ें हमारे दिमाग से वैनिश हो जाएंगी, हम भूल जाएंगे। तो रिप्रोडक्शन के लिए अटेंशन मस्ट है, उसके बाद रिटेंशन एंड then reproduction, यानी हमको उस चीज़ को प्रैक्टिस के अंदर रखना है। और जो नंबर फोर एलिमेंट है वो है मोटिवेशन, यानी किसी भी काम को करने के लिए हमारे पास मोटिवेशन होना ज़रूरी है। और मोटिवेशन कब होगा? जब हमको एक तो खौफ होता है कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हम पनिश किए जाएंगे, एक तो वो आया। और दूसरी चीज़ जो होती है वो है रिवार्ड, यानी अगर हमने ऐसा किया तो हमें रिवार्ड मिलेगा, we will be get rewarded, यानी इसका हमें रिवार्ड मिलेगा। तो हमें वहाँ से ये बेनिफिट देख के अपना कि हमारा इसको करने में, इस काम को करने में या इस आइडिया को लेने में या इस चीज़ को, इस कल्चर को अडॉप्ट करने में हमारा फ़ायदा है, तब हम इन चीज़ों को फ़ायदा देख करके मोटिवेट होंगे, इंकरेज होंगे और अपनी लाइफ में उसको प्रैक्टिस में लाएंगे उस ऑब्जर्वेशन को, और हमारे अंदर उससे चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो आज हम लोगों ने जाना कि जो आ, हमारी सोशल लर्निंग जो थ्योरी है उसके चार प्रोसेस हैं, आ, चार एलिमेंट्स हैं जो कि है attention, retention, reproduction and motivation. तो इन्हीं के ऊपर ये हमारी जो थ्योरी है ये बेस करती है। और हम आज हम आप लोगों को ये बताना चाहेंगे कि जो सोशल लर्निंग जो थ्योरी है, जो bandura ने जिस थ्योरी को डेवलप किया, ये जो थ्योरी है ये revolves around the idea that human learns from observing and imitating the behaviour model by others. जैसे कि हम अपने बॉलीवुड स्टार्स को ही ले लें तो उनको देख करके हम सीखते हैं हमारी ड्रेसिंग सेंस कैसी होनी चाहिए, हमारा बात करने का तरीका कैसा होना चाहिए, या आजकल हम सोशल मीडिया पे डिफरेंट तरीके से जो चीज़ें देखते हैं उनको वहाँ से सीखते हैं, या किसी को डांस पसंद है वो उसको डांस को ऑब्ज़र्व करता है कि इसका स्टेप, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट है अगर हम डांस में, या किसी को ड्राइंग पसंद है तो वो ऑब्ज़र्व करता है कि हम बहुत सारी चीज़ें हम यूट्यूब के थ्रू ही सीखते हैं और चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, उनको अपनी डेली लाइफ में रूटीन में लेकर के आते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तब हम जाके उसको सीखते हैं। तो bandura की जो social learning theory है वो revolves around the idea that human learns from observing and imitating the behaviour model by others. दूसरों के द्वारा जो मॉडल होते हैं, जो लोग करते हैं, जो हमें पसंद आते हैं, हम उन एक्शंस को, उन बिहेवियर को ऑब्जर्व करते हैं और उनको फॉलो करते हैं। So Bandura labelled this phenomena observational learning. इसको उन्होंने ऑब्जर्वेशनल लर्निंग का नाम दिया। In short, it is not necessary to have a direct experience of something other than in order to learn. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमको डायरेक्ट उसमें एक्सपीरियंस करना हो चीज़ों का। हम बहुत सारे बिहेवियर ऐसे सीख लेते हैं, देख करके भी, दूर से भी सीख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि हम वहाँ एक्सपीरियंस करें तभी हमें वो चीज़ें आएँ। तो what are the four main elements to learn the social The social learning process और the four elements of the social learning theory. Attention, बिना अटेंशन के हम कोई चीज़ सीख नहीं सकते, अटेंशन होगा हमारा तभी हम चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे। नंबर टू है रिटेंशन, जो चीज़ें हमने ऑब्जर्व की वो हमारे दिमाग में रह जाएं। उसके बाद है रिप्रोडक्शन, यानी हम उसको ऑब्जर्व जो हमने किया उसको हम प्रैक्टिस में लाते हैं। जब तक हम प्रैक्टिस में नहीं लाएंगे तब तक हम सीख नहीं सकते। और नंबर चार जो एलिमेंट है हमारा वो है मोटिवेशन, यानी किसी भी काम को करने के लिए एक एंकरेजमेंट, एक मोटिवेशन, एक बेनिफिट या एक रिवार्ड या फिर बाद में हम पनिशमेंट, इन सारी चीज़ों का होना ज़रूरी, तभी हम किसी काम को कर पाते हैं। तो ये हमारी आज की क्लास, आज का हमारा टॉपिक था social learning theory, जो कि albert bandura ने इसको डेवलप किया था। I hope ये क्लास आप लोगों को पसंद आई होगी और मैं आप लोगों से फिर कहूँगी कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरी और जिससे पहले जो वीडियोस हैं उन, उनको मैंने डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दिया है, अगर आप लोग को जो भी टॉपिक उस पर इंटरेस्ट हो आप उस पर जा कर के देख सकते हैं। Thank you so much.